दुनिया का सबसे चर्चित खेल फुटबॉल है और रेफरी अक्सर फील्ड पर सबसे जादा नफरत करने वाले व्यक्तिब बन जाते हैं। हालां कि उन में से कुछने भीड और खिलाडियों को नियंतरित करने के कौशल में महारत हासिल की है। हालां कि फील्ड पर महिलाओं को इस भूमिका को निभाते देखना हमेशा खुशी की बात होती है। आज हम 10 सबसे खूबसरत महिला रेफरी के बारे में बात करने जा रहे हैं चिनोंने अपने टैलेंट और उसके दम पर लाकों पैस बनाए हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहले बार ये वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बनने का सपना देखती है। ग्लैमर मॉडल दिखने वाली रेफरी ने कहा कि उन्हें पिछ पर कभी कोई परेशानी नहीं हुई और इसके विपरीत अक्सर खिलाडियों से मैच के बाद भूल प्राप्त करते हैं। नमबर नौ देनिस ब्यूनो देनिस ब्यूनो एक ब्राजीलियाई फैशन मॉडल है जो अब रेफरी बन गई है। देनिस ब्यूनो वर्तमान में सक्रिय ब्राजील की सबसे खुबसूरत महिला फुटबॉल प्रेफरी है। देनिस ब्यूनो सुल्कियों में तब आया था जब एक खेल के दोरान ब्यूनो ने सपश्ट रूप से अपनी सपेट ती शट के नीचे ब्रा नहीं पानी थी। में एन लीग टीम को रेफरी करने वाली पहली महिला बनी थी। उन्होंने बाद में सेंट जॉर्ज फुटबॉल एसोसियेशन और फिर एनस ब्लीव स्टेट लीग फुटबॉल रेफरी शाखा में चली गई और एनपील महिला वन प्रतियोगता में भाग लिया। केटी ने आईजी एनपील एनस डव्लीव मेंस 20 प्रतियोगता में उत्कृष्ट काम किया। बेस्ट फील्ड डव्लीव लीग रेफरी के शीष पांच में स्थान बनाया जो एक शांदार उपलब्दी है। नमबर साथ एना पॉला ओलिवेरा। इना पॉला एक ब्राजीलियाई फुटबॉल सहायक रेफरी, मॉडल और टीवी प्रस्तोता है। 1998 से वह पीपा महिला रेफरी की आधिकारिक सूची में है। 44 वर्षिय प्लेबॉय सहित विभिन पत्रिकाओं में काम कर रही है। जिस कारण ब्राजील के फुटबॉल परिसंग को 245 दिनों के लिए उन्हें अयोगे खोशित करने और पीपा के न्यायदीशों से निशकासित करने के लिए मजबूर किया। 6 औरेली सारा बोलियर। औरेली सारा बोलियर स्विटजर लैंड से आकरशक और खूपसूरत फुटबॉल रेफरी में से एक है। त्रीजस्वी स्विश सुंद्री ने अपने करियर की शुरुआत के दौरान कुछ लोवर डिविजन लीग मैचों में अमपाइरिंग की है। हाला की बाद में उन्होंने मौडलिंग करियर में जाने का फैसला किया। ऐसा लगता है कि उसने सही फैसला लिया क्योंकि उसकी शांदार तस्वीरे सामने आने के बाद उसकी फैन फॉलोइंग बढ़ गई। नमबर पाच, क्लावडिया अमपियरेज पेशे से उरुगवेन एसोसियेशन मैच रेफरी और वकील है। उनके पिता एक फुटबॉल कोच थे और उनके चाचा एक पेशेवर खिलाडी थे। 2010 से और 2016 में फीपा के साथ काम करने वाली अमपियरेज उरुगवे फुटबॉल में मैच रेफरी करने वाली पहली महिला बनी। 49 वर्षिये अमपियरेज ने उरुगवे से के इन डिवीजन और उरुगवे फर्स्ट डिवीजन में प्रो आफिसर के रूप में अपनी नौकरी पूरी की। Lucy Oliver एक प्रसिद अंग्रेजी रेफरी है। उसने वर्टमान में प्रीमियर लीग रेफरी माइकल ओलीवर से शादी की है। Lucy बहुत ही खूपसूरत और समझदार है। लेकिन कभी-कभी उसके पैसले फुटबॉलरों को पूरी तरह से दुप में छोड़ देते हैं। ऐसी ही एक घटना घटी जब उसने प्राइटन के काईली ग्रीन को दो बार बुप किया लेकिन उसे मैदान से बाहर भेजने में असफल रही। सुन्दर, प्यारा और बहुत चालाक ये सभी शब्द एलेना का बर्णन करते हैं। वह इटैलियन लीग में रेफरी है। वह एक अंशकालिक मॉडल हुआ करती थी, जबकि उसने इटली की निचली लीगों में पूर्ण कालिक मैच अधिकारी के रूप में भी काम किया था। एलेना ने 2015 में फुटबॉल जगत में सुर्किया बटोरे जब उसने समुत्र तट पर बिकनी, क्रॉप शॉट्स और टाइट टॉप में अपना स्लिम फिगर दिखाया। अब बहुत इटैलियन फुटबॉल के लिए एक टेली विजन प्रस्तोता के रूप में काम करती नमबर दो करोलिना बोजर उसने एक विश्व विद्याले में कानून का अध्यान किया और पोलेंड के दूसरे और तीसरे डिविजन में रेफरी मैश किया। और नमबर एक फरनेंडा कोलंबो उलियाना एक ब्राजीलियाई रेफरी है। ब्राजीलियाई आकर्शक को नकेवल एक अविस्मर्णी सुन्दता बलकि आकर्शन और बुद्धी के साथ उपहार में दिया गया था। वह पिछले कुछ वर्षों से ब्रासीलिराव में कारे परनांडा को रूस में 2018 पीपा विश्व कप के दौरान आधिकारिक पीपा जज के दूप में न्यूक किया गया था। जानकारी कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना। एसे मज़ेदार जानकारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।